होली की राख अपने घर में छुपा कर रख दें इस जगह। सात पुश्ते भी करेगी पैसों में राज। होली की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। इस बार होली बहुत ही शुभ और दुर्लभ संयोग के साथ आई है। पूरे चार सौ निन्यानवे साल के बाद कुछ ऐसे संयोग बने हैं कि कई महादुर्लभ शुभ संयोग इस बार होली के दिन मनाई जाएँगी और होली के दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग एक साथ बनने से इस बार की होली अत्यंत शुभ कारक बन गई है। इस होली के दिन खास प्रयोग करके अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति कर सकते हैं। हर वर्ष फाल्गुन मास की पूर्णिमा को होलिका दहन किया जाता है और चैत्र मास की प्रतिपदा को होली मनाई जाती है। रंगों वाली होली वैसे तो बहुत जगह पूर्णिमा के दिन यानी कि रंग वाली होली खेली जाती है। तो होली पर तिथियों को लेकर जो उलझन है इस बार नहीं है, क्योंकि इस बार की जो होली का पावन पर्व है होलिका दहन, यानी कि होलिका दहन सात मार्च को जलाया जाएगा और होली का पावन पर्व जो रंगों का उत्सव का त्यौहार है वो आठ मार्च को मनाया जाएगा। धर्म ग्रंथ कहते हैं कि होलिका दहन पूर्णिमा तिथि के दिन भद्रा रहित काल में करना चाहिए। और दोस्तों, अगर प्रदोष काल में भद्रा हो तो यानी कि निश्चित काल से पहले भद्रा समाप्त हो रहा तो मध्य रात से पहले ही होलिका दहन कर लेना चाहिए। इस बार होलिका दहन पर भद्रा नहीं है। सबसे शुभ योग ये है कि सबसे यानी कि बहुत ही महत्वपूर्ण जो हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस बार होलिका दहन पर भद्रा नहीं है। होलिका दहन की जो राख होती है इसका सबसे ज़्यादा महत्व है जीवन में, क्योंकि इस राख से आप अपने जीवन की हर तरह की मुश्किलों से बच सकते हैं। भौतिक, आर्थिक और मन की उलझनों को समाप्त करने के लिए धन की चाहत है, नौकरी व्यवस्था यानी नहीं चल रही है, रिश्तों में समस्या है, नकारात्मक ऊर्जाओं का प्रकोप है, तब ऐसे में होलिका दहन की जो राख होती है, राख से छोटे से प्रयोग अगर कर लें तो आप घर की कठिनाइयों से आपको बाहर निकालेंगे और मुश्किलों से बाहर बचाएंगे। तो रंगोत्सव इस बार मनाएंगे, लेकिन इस दिन होलिका दहन यानी कि एक दिन पहले आप विशेष प्रयोग जरूर कीजिएगा। पूर्णिमा के दिन, जी हाँ, फाल्गुन पूर्णिमा के दिन होलिका दहन किया जाता है और होलिका दहन की राख को अपने घर पर इस जगह छुपा के रख दें, फिर देखिए कैसे आपकी आने वाली सात पीढ़ी तक रुपए पैसों में करेगी राज। होली की रात तमाम तरह के प्रयोग किए जाते हैं। होली की रात बहुत ही महत्वपूर्ण रात मानी जाती है। ये रात महाशिवरात्रि, नवरात्रि और दीपावली रात्र की तरह ही होली की रात्रि मनाई जाती है, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण रात्रि है। इस दिन हम बुराइयों को जलाकर अच्छाई का समावेश करते हैं अपने जीवन में, ताकि जीवन की जो धन की समस्या है वो समाप्त हो जाए। किसी तरह की कोई भी आर्थिक तंगी है, समस्याएं हैं, वो सब समाप्त समाप्त हो जाए। तो इस दिन माँ लक्ष्मी जी और भगवान श्री हरि की भी विधिवत पूजा की जाती है। और पूजा समाप्त होने के बाद आप चाहें तो गाय के लिए, कुत्ते के लिए या किसी पशु के लिए कुछ यानी कि रोटियां वगैरह निकाल दें। गरीब व्यक्तियों को खाने पीने के वस्तुएं दान कर दें।
क्योंकि ये पर्व है खाने पीने का, उल्लास मनाने का, तो आप खाइए, अपने लोगों को भी दीजिएगा, खूब मौज मस्ती कीजिएगा। तो होली के दिन व्यापार में अगर उन्नति ना हो रहा हो तब एक छोटा सा प्रयोग किया जाता है। जब होलिका दहन होगी तो उसकी जो राख है थोड़ी सी ला करके अपने घर में लाल रंग के कपड़े में बांधकर धन के स्थान पर रख दें। आप व्यापारी हैं, अपने गले में रख दें, व्यापार के स्थल पर रख दें, तो आपका धन खींचता है, यानी कि ये धन को खींचता है, किसी भी तरह का नकारात्मक प्रभाव होगा तो वह समाप्त हो जाएगा। इसके साथ ही कई सारे उपाय भी किए जाते हैं। होलिका दहन में गाय की उपलों से माला बनाई जाती है और उस माला में छोटे-छोटे सात उपले होते हैं। अब आप रात के समय होलिका दहन जब होता है, अगर होलिका माता को प्रतीक मानकर जलाया जाता है और होलिका दहन में हम कोशिश करते हैं कि घर की सारी बुरी बलाएं जल जाएं, घर के सुख शांति और समृद्धि यानी बढ़े, तो लकड़ी और उपलों से बनी वह होलिका रात में शुभ मुहूर्त में जलाई जाती है और इस दिन मीठे पकवान बनते हैं तो उसको भोग जरूर लगाया जाता है। क्योंकि आज हम बात करें होलिका दहन की जो राख है इसके विशेष प्रयोग के बारे में। इस राख का कौन सा प्रयोग करें कि जीवन की खुशियां लौट आए। तो होलिका दहन फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि के दिन मनाई जाती है और उसके अगले दिन रंगों वाली होली मनाई जाती है। इस दिन शत्रुता भूलकर गले लगाने का दिन है, एक दूसरे के घर में जाकर खाने पीने का दिन है, प्रेम भाईचारे का दिन है। तो घर में सुख शांति के लिए छोटे-छोटे प्रयोग किए जाते हैं। आज हम आपको एक खास प्रयोग बताएंगे। दोस्तों, होलिका की जो राख होती है, होली की राख बहुत ही पवित्र मानी जाती है। ये बुराइयों को दूर करती है होली की राख और अच्छाई को घर में समावेश करती है। जिस घर में होली की राख होती है वहां पर कभी भी धन की कमी नहीं होती है। माँ लक्ष्मी जी हमेशा उस घर में निवास करती हैं। तो होली की राख जरूर लेकर आइए और अपने घर में धन के स्थान पर छुपा के रख दें, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। सात पुश्ते तक रुपए पैसों में करेगी राज। दोस्तों, आप होलिका दहन जलाने के बाद जब राख ठंडी हो जाए तो आप क्या करें कि किसी पात्र में या फिर किसी कपड़े में आप उस राख को लेकर आएं और आप उसको अपने यानी कि घर पे रख दें, पूजा स्थान पे रख दें। और जब भी कभी बाहर जाएं, किसी भी कार के लिए जाएं, बिजनेस, व्यापार, नौकरी, किसी के यहाँ, दोस्तों वो कार आपका शत प्रतिशत पूरा होगा, सफलता मिलेगी। इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो इंटरव्यू में पास होंगे, नौकरी के लिए जा रहे हैं तो नौकरी में पास होंगे, प्रमोशन चाहते हैं तो प्रमोशन होगा, बिजनेस व्यापार में कोई डील चाहते हैं तो डील फाइनल होगा, हर प्रकार से लाभ होगा। बैंक जाएंगे तो बैंक में काम बनेगा। और अगर घर से बाहर कदम रखेंगे होलिका दहन की राख का तिलक लगाकर, यानी अपने घर में, यानी जब बाहर जाएं और तिलक लगाकर जाएं तो मान सम्मान की प्राप्ति होती है। चारों दिशाओं में मान सम्मान की प्राप्ति होती है, कभी भी मान सम्मान में कमी नहीं आती है। माँ लक्ष्मी कृपा से धन, वैभव, सुख, शांति हमेशा बढ़ती चली जाती है।
तो होलिका दहन की जो राख होती है बहुत ही पवित्र मानी जाती है। आप नित्य इसे अपने घर पर लेकर आएँ और इसे रखें साल भर और नित्य नहाने के पानी में थोड़ा सा डाल कर नहाएँ तो शरीर स्वच्छ रहता है, बीमारियों से मुक्ति मिलती है। कभी भी आपके ऊपर अगर किसी ने कुछ करा दिया है तो वो दूर हो जाता है। दोस्तों, इस राख को लेकर आएँ, अपनी अलमारी पे, तिजोरी पे, धन के स्थान पे छुपा के रख दें तो धन बढ़ता ही चला जाता है। माँ लक्ष्मी कृपा से धन कभी घटता ही नहीं है। दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करते हैं, चारों दिशाओं से आपके धन के आगमन बढ़ते चले जाते हैं और घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहती है। होली की राख बहुत ही पवित्र मानी जाती है। होली की राख से आप करोड़पति बन सकते हैं, धन से मालामाल बन सकते हैं। होली के ये जो गुप्त उपाय है बहुत ही चमत्कारिक और बहुत ही लाभकारी हैं। दोस्तों, होली की राख को लेकर आएँ और आप अपने घर पर लेकर आएँ तो एक दीपक जला लें और दीपक जलाने के बाद इसे लाल कपड़े में बांधकर और इस दीपक से तीन बार उल्टे बार के और आप इसे यानी कि जहाँ पर आप सोते हैं अपने सोने वाले कमरे में एक कोने ईशान कोण पर रख दें। आपके घर के अंदर कलह कलेश खत्म हो जाएंगे, पत पत्नी में प्रेम बढ़ेगा और पत पत्नी में इतना प्रेम बढ़ेगा, इतना प्रेम बढ़ेगा कि आप सोच नहीं सकते हैं। घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहेगी, धन दौलत में वृद्धि तेजी से बढ़ती चली जाएगी। तो इस प्रकार से होली की राख के ये रामबाण उपाय जरूर कीजिएगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, कमेंट में लिखेगा जय माँ लक्ष्मी। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय माँ लक्ष्मी।